असलाम देखुरे मतुलाई बरकात हूं कैसे डेस्टुएंट्स उमीद करता हूं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे डेस्टुएंट्स नाइज फिजिक्स का गेस्ट पेपर जो है रेडी शेयर जो हो चुका है आज किस वीडियो में आप लोग साथ कमिस्टरी का गेस्ट पेप है तो वो जो है इंशालला नई जो पैटरन है न्यू पैटरन उसी के मताबिक हैं और हंडर परसंट इंशालला आप अगर इसकी त्यारी कर लेंगे तो पेपर जो है वो पूरा आटेम्ट करने के काबिल हो जाएंगे तमाम पंजाब बोर्ज लहोर गुजरमला फैसलबाद रावर पिंडी मुलतान डीजी खान भावल पूर सहवाल सरगोदा और अजायर किश्मीर के जो बच्चे हैं वो इस गैस से फैदा उठा सकते हैं तो अब मूव करते हैं गैस की जानी तो सबसे पहले चैप्टर नमबर बन डियर स्टोरेंस वैसे ये तमाम क्वेस्टन जो ह इंपोर्टेंट हैं लेकिन जो ज्यादा इंपोर्टेंट हैं तो उनके आग मैंने मैंशन किया हुए वह आप खुद देख लिजएगा सबसे पहला क्वेस्टन है डिफैन कमिस्ट्री और उसकी ब्रांच चीजिज जितनी भी ब्रांच चीजिजिज हैं आपने सारी कर लेन हैं एक या दो ब्रांच चीजिज का आपस में कंपेर या डेफिनेशन जो है वह लाजमी आती है उसके बाद गिव दसकॉप और बायो कमिस्ट्री नेक्स्ट है डिफाइन अलिमेंट्स एंड सिंबल्स हो डज़ होमजेनिस मिक्चर डिफर फ्राम हेटरोजेनिस मिक्चर व जो है पी इसलिए डिफरोज और अंब तो पाण्च कर सके तो पांच चार कर सके तो चार कर लें यह चीजजिज आपको लौग में फैदा देगी तो मूव करते और नेक्स्ट पेज़ के जानीप नेक्स पेज़ पे है डिफैन अविगर्टर नमबर, राट्स इस रिलेशन विद मोल, डिफैन इम्पेरिकल फार्मूला एंड मालेकुलर फार्मूला विद एक्जैंपल, डिफैन बिट्वीन अटम एंड आइंज, जैसे यह क्वेस्टन है यह लोग में भी अक्सर पूछ ल में काफी सारे क्वेस्टन ऐसे हैं जो लोग के लिहास से भी इंपोर्टेंट हैं सबसे पहला है वाट इस दा नेचर ऑफ चार्ज ऑन के थोड़ रेज फिर गीव फोर या फाइव वैसल शार्ड में टू भी पूछी जा सकती है लेकिन लोग के लिहास यह लिखा हुए गि टू प्रपर्टिटीज ऑफ न्यूट्र पालिटिकल्स डिफैंड प्लम पर्डिंग थियूरी राइड नेटू पास्टुलेट और बोहर अटामिक माडल तो यह भी लॉंग के लिहास से बहुत इंपोर्टेंट है शार्ड के लिहास भी लॉंग के लिहास से भी स्टैज स् इन रदर फोर माडल नेक्स्ट रडू डिफैक्ट और दर फोर माडल यह भी लोगं के लिए इंपर्टेट रटूद ज्यादा करने लिए ट्रॉनिक और यहां एल्लेक्टरोनिक कॉन्फिग्रेशन कि तरीव के साथ साथ जो आपको एक टेबल बना हुए जिसमें सल्पर मे किनेशियम कोलरीन और दो तीन हैं जिनके एलेक्ट्रोनिक कांफिग्रेशन जो है वह आप लोग को निकलनी पड़ती है तो वह आपको इन की कांफिग्रेशन जो है वह लाजमी आनी चाहिए जो चार-पांच मैंने बताएं है और वैसे जो है वह पूरा टैबल कालने एक आध जो है शार्ड क्वेस्टन अक्सब जो है वह किसी एलिमेंट की कांफिग्रेशन जो है वह पूछ लेते हैं डिफिनेंस ब्ट्विन शेल सब शेल इंपोर्टेंट है डिफैन आइसेटोप्स विग्जैंपल नेम दा आइसेटोप्स ऑफ हैड्रोजन हाव ग्वेटर इस डिटेक्टेड इन पेशेंट फार वाट यू-235 इस यूज़ फार वाट परपर यू-235 इस यूज़ वाट इसमेंट बैक कार्बन डेटि तो यह आप लोगों के चैप्टर लोगों के शाड क्वेस्टन है अब देखते हैं चैप्टर नमबर 3 की जादी चैप्टर नमबर 3 में सबसे पहले है वाट वाट वाज़ा कांट्रिबिशन ऑफ डॉबरीनियर टोवार्ज क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स हाव न्यू लेंट्स अरेंग दा इलिमेंट्स यह स्टेट दला अफ ऑक्टेवज एकी बात है स्टेट में लीव प्रियाटि मदल दो चीजों के जाए से कंपेर किया जाता है तो डिफरेंस जो है बस आप लोग ने उस तरह लिखने है डिफैन आजाए तो उपर निचाब ने तरीफ है लिखनी है डिफैन या डिफैन बिट्वीन ग्रूप एंड पिरिड वैया नोबल गैसे आर नाट रियक्टिव अचिज ये अब लोग के अब आप लोग के चापर नमबर 3 के important shard question 5-10 की average sorry 10 की average है किसी chapter में 10 से उपर भी है लेकि mostly average जो है वो 10 question रखें हर chapter में रेस्टर नवर 4 पहला question है where do you atom reacts with each other defend duplet rule and octet rule defend ionic bond and covalent bond with an example defend single covalent bond and double covalent bond with example what is mean by metallic bond what is loan pair and bond pair define polar and non-polar bond with example why are covalent bond become a polar a defined coordinate cobalt bond with the one example difference between donor and acceptor atoms next day any compound are solid justify usip next question why hcl has dipole dipole forces of attraction next i explain why ice float float on water give the characteristics your properties of any compound and covalent compound have matters are good conductor of electricity why defend intermolecular forces what is a difference between malleable and a ductile chapter 5-1 question difference between diffusion and effusion next time defend pressure and standard atmospheric pressure write their units where are the densities of gas is lower than that of gas is lower than that of liquid defend wells law of gases defend charlis law of gases you long ke lihaan se bhi dono important have both ziyada next question what is absolute zero defend freezing point of liquid defend melting and boiling point of a liquid defend crystalline solid and amphorice solid give their two example define the term allotropy with example next time define transition temperature writes write its value in the case of sulfur next time minus 30 degree ko aab logan kelvin temperature may convert karna hai to yaab logan ka chapter number five ho gya next chapter number six difference between solute and solvent define solution with example also write definition of solution of model solution ki types equis solution equis solution dilute solution है or concentrated solution हे और concentrated solution हे तो आप लोगों के इनके मतलब definition solution किया आनी चाहिए और इसकी types of definition भी आनी चाहिए फिर air difference between saturated unsaturated and super saturated solution with example define morality of a solution and write its unit where we stare parents thoroughly before using difference between collide and suspension. यह collide and suspension की properties और या फिर difference 4 से 5 आने चाहिए, लोग के लिहाद से भी यह important है. Chapter 6 के next question Defend molar solution and give example. What is mean by mass over mass? मता M over M What do you mean by volume over mass? What do you mean by volume over volume? Defend solubility, give one example what do you means like dissolve like? Defend Mall Tindall effect where the suspension does not form a homogeneous mixture Defend alloy with example Chapter 7 Defendrendo chemistry Defend oxidation and reduction in term of loss or gain of ED तो इस तो यह लागा जायां पर लगातमगों। लोंको oxygen नंबर जो है different elements का वो निकालना भी आना चाहिए especially HNO3 का तो इस तरह के दो examples और है तो उनका आपको oxygen नंबर जो है निकालना आना चाहिए यह भी एक तर शार्ट क्वेस्टन जो है वो पूछ लिया जाता है चैप्टर नमर सेवन के next question difference between spontaneous and non-spontaneous reaction what is electrochemical cell write the name of its types difference between electrolytic cell and galvanic cell what is salt bridge what is its basic function defined corrosion with example also describe where an iron grill is painted frequently यह long question भी पूछ जा सकते correction का और इससे बचने के तरीके वह एक्सीजन ओटू इस निसेसरी फार रस्टिंग डिफेंड अलेक्ट्रो प्लेटिंग चैप्टर नमबर 8 तो जहां पर dear students दो बाते mention करूंगा पहले यह कि जहां पर uses आएं तो आप uses कम से कम जो है वचार करें और जहां पर properties या characteristics आएं वह भी कम से कम जो है वह चार लाजमी करें शार क्वेस्टन का आप त्यार करें तो इस तरह आपकी लॉंग की भी त्यारी हो जाएगी पहला कुस्टन है ज़रिफ तो थो यूसे अफ तो यूसे अफ मगनेसिय यफ नही मृख थो यूसे अफ थो यूसे टीन और टेंट घ्यू इस आप लुड़रिव क्यू झाल्स माय रचिचिछ रचट उैप डचिचिछ नहें वन आप ऴन्येशन सहिट एप से कम ज़क एब नहें वह तर इम Commissioner तो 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 यह आप लोगों का शाड क्वेस्टन इंग्लिश मीडियों बच्चों का गैस्पेपर था तो अमीद करता हूँ आपको यह कावश पसंद आई होगी इंशाला आपका पेपर जो है शाड क्वेस्टन अगर यही भी आप लोग त्यार कर लें तो आप हर पार्ट में जैसे पांच-पांच सवाल करने होते हैं तो वो करने के काबिल हो जाएंगे मजीद वीडियोज देखने के लिए चैनल आज में सब्सक्राइब कर दीजेगा दौा में याद रखिएगा बेस्ट आफ लग फार इंग्जैम अला हाफीज